Hello friends, आज हम बनाएंगे सुबह का हल्का फुल्का नाश्ता और बहुत ही टेस्टी सूजी से बनाकर तैयार करेंगे नाश्ता। तो चलिए फ्रेंड्स, आप वीडियो को एंड तक देखिए। रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। तो सबसे पहले एक बाउल में लेंगे थोड़ी सी सूजी। यहाँ पर एक कप सूजी ले रही हूँ मैं। और यहाँ पर क्या करेंगे, हम थोड़ा सा डालेंगे टू टेबल स्पून यहाँ पर बेसन। तो यहाँ देखिए, यहाँ पर करीब दो चम्मच मैंने बेसन डाल दिया है। अब हम एक कप पानी डाल के इसे अच्छे तरीके से फेंट लेंगे। चलिए एक कप पानी यहाँ पर ऐड कर देते हैं। अब अच्छे तरीके से इसे फेंट लेंगे और करीब हम पाँच मिनट के लिए इसे हम छोड़ देंगे रेस्ट पे, ताकि सूजी अच्छे तरीके से फूल जाए। तो पहले हम अच्छे तरीके से इसे फेंट लेते हैं। तो ये देखिए, कुछ इस तरीके से हम फेंट लेंगे। तो यहाँ पर मैंने अच्छे तरीके से इसे फेंट लिया है। अब क्या करते हैं, इसे हम छोड़ देते हैं रेस्ट पे पाँच मिनट के लिए। इसे कवर कर देंगे। चलिए इसे रखती हूँ मैं अब साइड में। यहाँ पर पाँच मिनट बाद में चेक कर रही हूँ तो आप देख सकते हैं सूजी काफ़ी अच्छे तरीके से सूख एब्जॉर्ब कर लिया है पानी, अच्छे तरीके से फूल चुकी है सूजी। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा पानी और अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से कुछ बैटर मैंने तैयार कर लिया है फ्रेंड्स। अब क्या करेंगे, इस बैटर में हम लगाएंगे थोड़ा सा तड़का। गरम मैंने कर लिया ऑयल को एकदम अच्छे तरीके से। यहाँ पर एक पिंच जीरा डाल देंगे, एक पिंच डाल देंगे राई दाना और थोड़ा सा करी पत्ता डाल के अच्छे तरीके से हम तड़का लगा लेंगे। और इस बैटर में हम इसे डाल देंगे तड़के को। ये देखिए, अच्छे तरीके से मैंने डाल दिया है। अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं। इस बैटर में हम ये तड़का लगा दिए, इसे स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा हमारे नाश्ते में। तो फ्रेंड्स चलिए अब क्या करते हैं, यहाँ पर डाल देते हैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज और यहाँ पर डाल देंगे धनिया, हरा धनिया यहाँ पर काट कर डालेंगे। फ्रेंड्स अच्छे तरीके से हम इसे पहले मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए अब क्या करेंगे, यहाँ पर डालेंगे हम पानी। चलिए बैटर बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा है तो हमें थोड़ा सा इसे पतला करना है, तो यहाँ पर पानी डालते हैं। तो करीब एक कप पानी यहाँ पर हम डाल देंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से पतला मैंने घोल तैयार कर लिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर डाल देंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और स्वाद के अनुसार डाल देंगे यहाँ पर हाफ टेबल स्पून नमक।
और अच्छे तरीके से हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा बैटर बिल्कुल तैयार है नाश्ते के लिए। इस तरीके से हम बैटर को तैयार कर लेंगे, पतला घोल। अब बनाएंगे हम इसे, नाश्ते की तैयारी करते हैं। तो चलिए इसे कैसे बनाना है मैं आपको बता देती हूँ। तो ये हमारा पतला सा बैटर बनकर तैयार है। गैस पर रख दिया है मैंने तवा और यहाँ पर अच्छे तरीके से थोड़ा सा हम दो बूंद ऑयल लगाएंगे। यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपको तेल का इस्तेमाल नहीं करना है। तो यहाँ पर हम बैटर को फैला देंगे। तो सुबह में इस नाश्ते को ज़रूर बनाइए, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। हल्का फुल्का नाश्ता है, सभी को बहुत अच्छा लगेगा ये खाने में। ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स रेसिपी को। तो ये देखिए बैटर को इस तरीके से हम फैला देंगे। तो अच्छे तरीके से यहाँ पर फैला दिया है मैंने बैटर को। दो मिनट के लिए तवे पे इसे छोड़ देंगे। तो कुछ इस तरीके से हो चुका है। तो यहाँ पर चलिए इसकी किनारे को हम छुड़ा लेते हैं। अब इसे हम फोल्ड कर लेंगे। तो चलिए इसे हम रोल कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। नीचे से अच्छा क्रिस्पी हो चुका है, ऊपर से एकदम नरम है, नीचे से एकदम क्रिस्पी हो चुका है। तो हम इसे फिर से फोल्ड करेंगे, नीचे से हम इसके किनारे छुड़ाते रहेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसे फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद इसे हम कट कर लेंगे फ्रेंड्स। तो ये हमारा बहुत ही बढ़िया और हेल्दी सा नाश्ता बनकर तैयार है। सुबह के समय इस नाश्ते को आप ज़रूर बनाइए, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा ये नाश्ता। हल्का फुल्का नाश्ता है, खाने पे छोटी छोटी भूख के लिए आप इसे ज़रूर बना सकते हैं। चलिए इसे मैं काट देती हूँ, छोटे छोटे टुकड़ों में हम इसे काट लेंगे। तो इस तरीके से काट के हम इसे अलग कर लेते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, इसे हम काट देंगे इस तरीके से। तो ये हमारा नाश्ता बनकर तैयार है। इसे निकाल लेंगे फटाफट हम प्लेट में। तो ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, देखने में भी आपको बहुत ही बढ़िया लग रहा है। बिना सोडा बिना इनो का हमने इसे बनाया है और जालियाँ भी बहुत अच्छा है, बहुत स्पॉन्जी है, ऊपर से नीचे से एकदम क्रिस्पी है। तो ये लीजिए, दूसरा भी मैंने इसी तरीके से फोल्ड करके निकाल लिया है। इसे भी हम कट करके फटाफट प्लेट में निकाल देंगे। ऊपर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने प्लेट में सर्व कर दिया हरी चटनी के साथ। इसे एंजॉय कीजिए ज़रूर। आप इस इस वीडियो को देखने के बाद ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।